हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ मिनी Bread pakode और तंदूरी टमाटर की चटनी की बहुत ही यमी रेसिपी। ये रेसिपी खाने में जितना ही मज़ेदार है, बनाने में उतना ही आसान है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बाउल में दो कटोरी बेसन ले लिया है। ये दो छोटी कटोरी बेसन है। वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर लेके पहले अच्छे से सूखा मिक्स कर लेना है इसे, फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका अच्छा सा बैटर बना लेना है। पकौड़ों के लिए जो हम बैटर बनाते हैं बिल्कुल वैसा ही बनाना है, ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है। बैटर में थोड़ी सी हल्दी मुझे कम लग रही थी, इसलिए मैंने थोड़ी सी और हल्दी इसमें ऐड कर दी है। अब ये जो बेसन का घोल है ना, इसे अच्छे से फेंटते हुए तैयार करना है। इसमें कोई भी लम्स गांठ ना रहे। जितना अच्छा हम इसको फेंटेंगे हमारे पकौड़े उतने ही अच्छे बनेंगे। ज़्यादा पतला नहीं करना है, ज़्यादा मोटा नहीं करना है, बिल्कुल इस तरीके से आप चेक कर लीजिए बना के, ऐसा ही बैटर रेडी करना है। अब यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच के आसपास ऑयल डाला है। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इस पर मैं आधा चम्मच जीरा डाल रही हूँ। जीरा को अच्छे से चटकने देंगे। जीरा जब ब्राउन कलर का हो जाए, अच्छे से चटक जाए, तो इसमें हम ऐड कर देंगे एक स्मॉल साइज़ के प्याज को कट करके और दो तीन हरी मिर्च को बारीक कट करके डाल देना है और इसे मीडियम फ्लेम पे सुनहरा होने तक भूनना है। देखिए, आप देख सकते हैं प्याज हमारा सुनहरा हो गया है, थोड़ा सॉफ्ट भी हो गया है। तो इसमें हम डाल रहे हैं बॉयल किया हुआ आलू। ये तीन आलू है मीडियम साइज़ का, इसे मैंने बॉयल करके अच्छे से मसल लिया था। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक और वन फोर टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। हमने हरी मिर्च डाली है इसलिए लाल मिर्ची पाउडर थोड़ा कम डालेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच भर के शेजवान चटनी जो आती है वो डाल रही हूँ। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। जो पकौड़ों के अंदर मसाला हम भरने वाले हैं, जो स्टफिंग के लिए मसाला रेडी कर रहे हैं, उसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है ये जो शेजवान चटनी हम डाल देते हैं। तो ये ऑप्शनल है, इसके जगह पे आप गरम मसाला डाल सकते हैं अगर आपके पास चटनी नहीं है तो। देखिए अच्छे से मिक्स करेंगे, एक दो मिनट तक ऐसे पकाएंगे ताकि मसाला हमारा अच्छे से सेट हो जाए, अच्छे से कुक हो जाए। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है, इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे। यहाँ पे मैंने कुछ ब्रेड्स लिए हैं, ये वाइट ब्रेड्स हैं। अब इनको हम कट करेंगे। सबसे पहले ब्रेड्स के जो किनारे होते हैं डार्क ब्राउन कलर के, उनको कट कर लेना है। ये जो हम कट कर रहे हैं ना ब्रेड के किनारों को, इसको फेंकना नहीं है, इसको हम ब्रेड क्रम्स बना के रख सकते हैं जो बहुत सारी रेसिपीज में काम आते हैं। देखिए सारे ब्रेड्स का किनारे ऐसे ही हम कट कर लेंगे। मैंने सारे ब्रेड्स के किनारों को अच्छे से कट कर लिया है। अब इसे हम फोर पीस में कट करेंगे। एक ब्रेड को हमको फोर पीस में कट करना है ताकि हमारे जो पकौड़े हैं छोटे साइज़ के बने, देखने में सुंदर लगते हैं और एक ब्रेड से हम आराम से इसमें दो पकौड़े बना लेंगे।
तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ऐसे पीसेस में कट करने हैं। ये देखने में बहुत ही क्यूट लगते हैं। अगर आपको कम ब्रेड में ढेर सारे पकौड़े बनाने हैं तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। बहुत ही यमी लगते हैं और बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही कम तेल में भी बन के ये रेडी हो जाते हैं। अब एक ब्रेड का टुकड़ा लेना है, उसके ऊपर थोड़ा सा ये आलू वाला मसाला रखना है अच्छे से प्रेस करके, और दूसरा टुकड़ा लेके इसके ऊपर से ऐसे चिपका देंगे। बिल्कुल ऐसे रख लेना है। सारे ब्रेड्स को हम ऐसे ही आलू के मसाले के साथ तैयार कर लेंगे। अब मैंने एक कढ़ाई में ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है और ऑयल को अच्छे से गरम भी कर लिया है मैंने। अब एक एक पीस को जो हमने बेसन का घोल बना के रखा था उसमें डीप करेंगे और ऑयल में डालते जाएंगे। ऐसे पकौड़े बनाने से क्या फ़ायदा होता है कि अगर हमारे पास तेल कम है तो हम कम तेल में भी ब्रेड पकौड़े बना सकते हैं। अगर हम बड़े साइज़ के जो नॉर्मल ब्रेड पकौड़े होते हैं वो बनाते हैं तो उसके लिए बहुत ज़्यादा तेल लगता है। तो ऐसे अगर आप बनाएंगे तो कम तेल में एक बार में चार पकौड़े ऐसे आप फ्राई कर सकते हैं। देखिए, एक बार में मैंने चार डाला है। अब गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई करना है, लो नहीं करना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे इन पकौड़ों को बनाएंगे क्योंकि इसमें कुछ भी कच्चा रहने का चांस नहीं होता है। बस बेसन की जो ऊपर की पपड़ी होती है उसे ही पकाना होता है, तो इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे पका लेंगे। दो तीन मिनट तक फ्राई करने के बाद ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। थोड़ा सा इसका कलर गोल्डन हो जाएगा तो हम इसे ऑयल से बाहर निकाल देंगे। ये बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और बहुत ही यमी बनते हैं। आप देख सकते हैं। इन पकौड़ों को आप बच्चों के टिफ़िन के लिए, सुबह के नाश्ते के लिए, शाम के नाश्ते के लिए या किसी गेस्ट के आने पे, गर्मियों की छुट्टी में बच्चों के फ्रेंड्स आते हैं उनके आने पे हम ये पकौड़े फटाफट बना के रेडी कर सकते हैं। देखिए, पकौड़े हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इनको हम ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए, तैयार है हम सबकी फेवरेट ब्रेड के पकौड़े, वो भी बहुत ही छोटे साइज में। पकौड़े हमारे बन गए हैं। सारे पकौड़ों को हमको ऐसे ही फ्राई कर लेना है। अब बनाएंगे इसके साथ खाने के लिए टमाटर की बहुत ही यमी चटनी। यहाँ पे मैंने दो टमाटर लिए हैं मीडियम साइज़ के, दो हरी मिर्च है और लहसुन की एक गांठ है। इसे आग पे ऐसे भून लेंगे। अगर टमाटर, लहसुन और हरी मिर्च को हम ऐसे आग पे भून के जो चटनी बनाते हैं ना, वो बहुत ही अच्छी लगती है। बहुत ही सौंधी सौंधी इसमें खुशबू आती है, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। तो बस दो मिनट तक ऐसे इसको उलटते पलटते हुए गैस पे भून लेना है। पहले मिर्ची को हम उतार लेंगे क्योंकि मिर्ची जल्दी पक जाती है, जलने लगेगी मिर्ची हमारी। तो मिर्ची को पहले हम आग से उठा लेंगे। देखिए, मैं अच्छे से इसको चारों तरफ पलट पलट के पका लूँगी। सबसे पहले मैं मिर्ची को हटा ले रही हूँ। इसके बाद जो लहसुन हमारा है उसे भी हम हटा लेंगे और टमाटर को थोड़ी देर तक पकने देंगे ताकि अच्छे से पक जाए। टमाटर भी हमारे अच्छे से पक गए हैं, इन्हें भी हम गैस से उतार लेंगे। अब इनका जो है छिलका उतार के एक मिक्सर जार में लेंगे और थोड़ा सा नमक के साथ इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे। इसमें बिल्कुल पानी ऐड नहीं करना है। टमाटर के अंदर अच्छा खासा पानी होता है, उसी पानी से ये चटनी अच्छे से रेडी हो जाएगी।
लहसुन, टमाटर, हरी मिर्च और हाफ टी स्पून नमक डाल के बिना पानी के इसको मैं पीस ले रही हूँ। देखिए चटनी हमारी रेडी है। ये चटनी दाल चावल के साथ भी अच्छी लगती है, रोटी पराठे के साथ भी। तो फ्रेंड्स, इस चटनी और ब्रेड पकौड़े को बनाइए और एंजॉय करिए। Thanks for watching. मिलती हूँ एक नई वीडियो में। बाय।